हेलो मेरा नाम संदीब गोड है और मैं क्लिनिकल साइकोलोजिस्ट हूँ आज के हमारे वीडियो का टॉपिक है एडजेस्टमेंट डिसॉडर एडजेस्टमेंट डिसॉडर क्या होता है उसके कुछ इंपॉर्टेंट सिम्टम्स में आज आपको इस वीडियो के जरीए बताऊंगा जैसा कि इसके नाम से आप समझ सकते हो एडजेस्टमेंट किसी परसन को अगर किसी चीज में एडजेस्ट करने के लिए प्रॉब्लम हो रही है वो प्रॉब्लम एक दिन, एक हपते, एक महीने और धीरे-धीरे करके आगे बढ़ती जा रही है तो वो ही adjustment problem आगे चलके adjustment disorder में convert हो जाती है जैसे कि for example किसी बच्चे का school start होने वाला है और बच्चा घर से अब school जाने वाला है और किसी teenage का college start होने वाला है तो बच्चा school से college जाने वाला है तो उससे में उसको बहुत ज़्यादा nervousness होता है टेंशन होता है stress होता है कि कैसे लोग होंगे teacher कैसे होंगे friends कैसे होंगे school या college कैसा होगा क्या होगा तो starting में बहुत ज़्यादा nervousness होता है टेंशन होता है उनको sometimes they are crying frequently they are not enjoying the things school के जो things होते हैं like a playground हुआ या जो भी activities होई उसको enjoy नहीं करते हैं उस समय बहुत ज़्यादा nervousness में होते हैं stress में होते हैं कि ये कौन है teacher कैसे हैं बहुत ज़्यादा strict तो नहीं है यह यह मेरे लाइक है या नहीं या मैं इसे फ्रेंड्शिप करूं मैं कैसे बात करूं उससे में बहुत ज्यादा नर्वस्थ होता है तो एगर मैं लड़की हूं तो अगर मैं किसी के घर जा रही हूं तो वहां के लोग कैसे होंगे कैसे बात करूंगी मैं कैसे उनके साथ भूलूंगी मिलूंगी और से कोई लड़का की शादी होने वाली है तो लड़का सोचता कि उसकी वाइप उसके घर पर आएगी तो वह कैसे रहेगी यहां पर तो उससे में भी एड़्जेस्मेंट डिसॉडर के सिंटम्स बहुत ज्या अगर दोनों में से कोई थोड़ा मेंटली इस्टरब होता है या इतना क्यापेबल नहीं होता है खुद को हैंडल करने के लिए तो उससे में ऐसे नवसने स्ट्रेस आ जाता है इंजाएटी आ जाती है कि बेभी होगा तो मैं कैसे रखूंगा या कैसे खिलाओंगा कैसे कि कैसे पिलाओंगे कहां से मनी आएगी या कैसे उसके इनवार्मेंट रखेंगे लोग कैसे उसको ग्रोग करेंगे लाइक दाट देंग ऐसा भी होता है कि इतने बार के पैरेंट जब पैरेंट किसी चाइल को रिजेक्ट कर देते हैं लाइक जब दोनों पैरेंट्स अगर वोकिंग है या वो किसी अलकोहल या अलग सब्स्टेंस के श्रीकार है उसके बच्चे पर ध्यान नहीं दे रहे हैं तो उससे मैं बच्चे के उपर एडजेस्मेंट डिसॉडर के सिम्टम्स आ जाते हैं नर्वस ने साज़ाता है अगर ताम फ्रिक्वेंटली क्राइ सब्सक्राइब करते हैं के लिए रहना पसंद करते हैं के लिए पसंद करते हैं लाइक तो यह सारे प्रॉब्लम होते हैं कभी कभी यह भी होता है कि इन्वार्मेंट लाइक हम लोग कोई घर कर रहे हैं एक सिटी से दूसरे सिटी लाइक मुंबाई मेरे तो मुंबाइ से डेली गुज्राट एहमदाबाद वह और एनी प्लेस आंगे प्लेस यह प्लेस ज लिटल बिट कल्चर भी डिफरेंट हो जाते हैं और लिटल बिट फ्रूट कॉलिटी भी डिफरेंट होती है तो उससे में भी ऐसा सिट्वेशन उनके साथ देखने को मिलता है जो आपने आपको क्यापबिली मैं मेंटली हैंडल नहीं कर पाते तो एड़ेस्मेंट के शिका अंकारियां दी हो तो प्लेस अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करिए शेर करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए थैंक यू